हेलो एवरीवन, मैं अभिषेक शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए वीडियो में। हमने स्टार्ट किया Tense की एक सीरीज जिसमें देख रहे हैं number of questions. Number of questions हमने पार्ट वन, पार्ट टू में देखे। इसी सीरीज को कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पार्ट थ्री पर। तो जिस टॉपिक की बात की गई, ये टॉपिक है Tense और सीक्वेंस ऑफ टेंसेस। ये है आज पार्ट थ्री और पार्ट थ्री में भी हम देखेंगे कुछ क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट है। सर आपको क्या पता इंपॉर्टेंट है? बच्चों हर वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में कभी ना कभी पूछा गया होगा। वो पूछा क्यों गया है? क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है तभी तो पूछा गया है ना, नहीं तो आता ही क्यों फिर। तो ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए, एग्जाम देकर आइए, आपको बहुत मजा आएगा एग्जाम देते टाइम। चलिए, तो अभी से पहले हम 50 क्वेश्चंस कर चुके हैं टू पार्ट्स में। ये है पार्ट थर्ड। स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 51 से। पढ़िए आप भी। सेंटेंस है आई स्पेस वेयर की हमें फॉर्म बतानी है, पहनना होता है इसका मतलब। माई सन ग्लासेस टुडे, क्यों, क्या हो गया आज ऐसा? Because the sun is very strong. आज धूप कैसी है? बहुत तेज है, तो मैंने क्या कर रखा है आज? सन ग्लासेस पहन रखे हैं। तो आइए ऑप्शंस पे चलते हैं। I, I is wearing, I is wearing नहीं, आई वॉज वेयरिंग। वॉज कैसे कर दें? टुडे लिखा है, द सन इज लिखा है, वॉज नहीं होगा। I are wearing, I are wearing नहीं बच्चों, क्या होगा? I am wearing my sunglasses today. और रीजन क्या है, आज क्यों पहन रखे हैं? The sun is very strong, तेज धूप है आज। 52, Sita space the match yesterday. बिल्कुल सिंपल है, सीधा सा क्वेश्चन है, सीधा सेंटेंस में सब्जेक्ट है, यहां वर्ब चाहिए। येस्टरडे मतलब कौन सा टाइम हो गया? पास्ट। पास्ट का मतलब वर्ब कौन सी फॉर्म चाहिए? Second form. ऑप्शंस है won, win, has won, had won. इसे वॉन नहीं बोलते बच्चों, won, O N E, one, W O N, won. कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? सेकंड फॉर्म किसमें गिवन है? Option number A, Sita won the match yesterday. Simple है। 53, आइडेंटिफाई द Tense इन। आप Tense आइडेंटिफाई करके बताइए जो हमने सेंटेंस दिया है उसमें कौन सा है। सेंटेंस है I have lived 20 hours in Lucknow. I have lived, tense का मतलब क्या है बच्चों? यहां आओ पहले। Tense का मतलब है सेंटेंस में आप हेल्पिंग वर्ब चेक कीजिए, आप मेन वर्ब चेक कीजिए। हेल्पिंग वर्ब आपको बताती है टाइम और मेन वर्ब आपको बताती है सिचुएशन।
हेल्पिंग वर्ब अगर नहीं है तो मेन वर्ब से ही आइडेंटिफाई कर लेंगे। चलिए, I have lived, have helping verb, lived main verb. Main verb कौन सी फॉर्म है? Third form. हैव का मतलब कौन सा टाइम हुआ? प्रेजेंट। अगर प्रेजेंट हुआ तो ये दो पास्ट हटा दो। लिव्ड थर्ड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म का मतलब सिचुएशन कैसी है? परफेक्ट। तो Tense होगा प्रेजेंट परफेक्ट Tense. कर दो tick, present perfect tense, B option. 54, identify the tense, same है। He is writing a letter, helping verb, main verb. इस सेंटेंस में कौन सी वर्ब है? Helping verb. Writing main verb, main verb की फॉर्म कौन सी है? आईएनजी फॉर्म। आईएनजी फॉर्म का मतलब सिचुएशन कंटिन्यूअस, इसका मतलब present, present continuous tense. Check करो कहां दिया है present continuous tense, in option number A. 55, identify the tense again. The roses in your garden are beautiful. The roses in your garden are beautiful. Beautiful verb नहीं है, ब्यूटीफुल क्या है? एडजेक्टिव है। रोजेस को डिस्क्राइब कर रहा है ना। आर का मतलब क्या हुआ? प्रेजेंट। प्रेजेंट का मतलब ये दो तो हटाओ, हटा दिए। एक है प्रेजेंट परफेक्ट, एक है present simple. Present perfect, perfect का मतलब सेंटेंस में कहीं थर्ड फॉर्म गिवन है क्या? नहीं है। और ये एक्शन की नहीं, ये सेंटेंस स्टेट की बात कर रहा है, कौन क्या है, कैसा है। रोजेस इन योर गार्डन कैसे हैं? ब्यूटीफुल है। तो परफेक्ट नहीं है, सिचुएशन कैसी है? Present simple. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 56, Tense आइडेंटिफाई करना है। I had never been visited by him before. बच्चों पहले ये चेक करो ये सेंटेंस एक्टिव वॉइस में लिखा है या पैसिव में। यहां लिखा है बाय हिम, यहां लिखा है बीन प्लस थर्ड फॉर्म। कैसे पता करते हैं प्यारे बच्चों? यहां आओ, सेंटेंस एक्टिव वॉइस में लिखा है या पैसिव वॉइस में, कैसे पता करते हैं? बोले सर पैसिव वॉइस का मतलब सेंटेंस में कौन सी फॉर्म होनी जरूरी है? Third form. केवल थर्ड फॉर्म देखते ही पैसिव मत कर देना। थर्ड फॉर्म से पहले क्या होना जरूरी है? बी और बी फॉर्म। बी फॉर्म का मतलब प्रेजेंट में is am are, is am are plus third form passive voice. Be form का मतलब पास्ट में was were, was were plus third form passive voice. Be का मतलब फ्यूचर में will be, shall be plus third form passive voice. Be का मतलब कंटिन्यूस में आईएनजी लगा दो, बीइंग, और बी का मतलब परफेक्ट में थर्ड फॉर्म लगा दो, बीन। देखो ये बीन हो गया थर्ड फॉर्म, ये हो गया विजिटेड थर्ड फॉर्म। तो अगर ऐसा लिखा गया हो बीन प्लस थर्ड फॉर्म, तो इसका मतलब एक्टिव है कि पैसिव है? Passive voice.
चलो हैड का टाइम बताओ, हेल्पिंग वर्ब कौन सा टाइम? पास्ट। ज्यादा खुश नहीं होना, सारे ऑप्शन ही पास्ट में गिवन है। और विजिटेड यहां कौन सी फॉर्म है? Been visited, third form. Have had का मतलब past, been visited third form perfect, past perfect tense, past perfect tense. Check करो फटाफट, option number A is the correct answer. 57, he space to Kolkata yesterday. He है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद चाहिए वर्ब। यस्टरडे का मतलब कौन सा टाइम हो गया? पास्ट। मेन वर्ब कौन सी form? Second form. Was gone, will be going, she gone. Option क्या होगा? She went to Kolkata yesterday. Simple. 58, direction पढ़ने पहले, on the basis of the given sentence pick out the correct sentence converted in future tense from the given options. बच्चों ये फोर सेंटेंसेस आपको गिवन है, क्या आप ये बता सकते हैं कौन सा सेंटेंस करेक्टली फ्यूचर वाले टाइम में लिखा हुआ है? Option A will, option B shall, option C will, option D leave. है कुछ आइडिया फ्यूचर कैसे पता लगाएं? Will shall plus V one. चलो यहां विल के बाद लिखा है लेफ्ट, लेफ्ट का मतलब है we to और we three, leave की सेकेंड और थर्ड फॉर्म, जबकि विल शैल के बाद कौन सी फॉर्म आती है? फर्स्ट फॉर्म। हटाओ। शैल लीविंग, लीविंग कौन सी form? ING form. Will shall ING form, error. Option C will leave, ये हो सकता है। Option D a few scholars leave Karachi for abroad, नहीं, विल शैल तो है ही नहीं, हटाओ। A few scholars will leave Karachi for abroad, अब सही है। तो will leave this place for this place सही है। So will shall plus first form, future की बात करता है। 59 पढ़िए क्या है। When Mrs Singh space the baby cry she ran to pick him up. Options है was heard, hears, had heard, heard. यहां रैन कौन सी फॉर्म? We to. कौन सा टाइम? पास्ट। हियर्स तो आंसर नहीं हो सकता। अब ऑप्शन क्या करें? Heard, had heard, was heard. Was heard भी नहीं, पैसिव थोड़ी एक्टिव बनाना है। किसने सुना है? इन्होंने नहीं, तो ये सब डूअर ऑफ द एक्शन है ना। So when Mrs Singh heard the baby cry, जब उन्होंने उस रोते हुए बच्चे को सुना, she ran to pick him up. तो सुना, सेकंड फॉर्म चाहिए पास्ट, क्या हो जाएगा? A heard. 60, I space a car last month. I का मतलब हुआ सब्जेक्ट, इसके बाद चाहिए वर्ब। लास्ट मंथ का मतलब बच्चों कौन सा टाइम हुआ? पास्ट। पास्ट का मतलब कौन सी form? Second form. Second form का मतलब was bought, would, would buy, have bought और बॉट। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। और इस टाइप का ये शायद थर्ड क्वेश्चन है। सब्जेक्ट, पास्ट टाइम और वर्ब कौन से Tense में होगी? Simple past tense.
61, identify the tense in the sentence given below. Tense identify करना है। At that time he had been writing a novel for 2 months. मैं आपको बार-बार कहता हूं ये statement, since for plus time, तो Tense जरूर चेक करो, परफेक्ट कंटिन्यूस Tense मिलना है। क्या लिखा हुआ है? हैड। हैड का मतलब पास्ट, बीन, बीन का मतलब we three, और we three को क्या कहते हैं? Perfect. Writing, ING form, continuous. कौन सा Tense हो गया? पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस। है कहीं option? Past perfect continuous tense, option number D is the correct answer. 62, fill in the blank with appropriate option. The chief guest with his wife, क्या हुआ? Left, have left, are leaving और हैज लेफ्ट। कौन सा ऑप्शन होना है? प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप कोशिश करो सेंटेंस का रियल सब्जेक्ट पहचानने की। सेंटेंस में एक सब्जेक्ट है चीफ गेस्ट, सेंटेंस में एक सब्जेक्ट है his wife, लेकिन मुझे सब्जेक्ट नहीं, मुझे सेंटेंस का रियल सब्जेक्ट चाहिए, because verb always agrees with the real subject of the sentence. तो real subject of the sentence कौन सा होगा? विद बता सकते हो क्या है बच्चों? विद का पार्ट ऑफ स्पीच है यहां प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन के बाद लिखा सब्जेक्ट, इस सब्जेक्ट को इंग्लिश में कहा जाता है शूडो सब्जेक्ट। कौन सा सब्जेक्ट कहते हैं इस सब्जेक्ट को? शूडो सब्जेक्ट। तो ये बना अपना शूडो सब्जेक्ट। प्रेपोजिशन से पहले वाला सब्जेक्ट फॉर दिस सेंटेंस, इस सब्जेक्ट को कहा जाता है रियल सब्जेक्ट। मैंने अभी क्या बोला था? वर्ब हमेशा रियल सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। चीफ गेस्ट कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर सब्जेक्ट है सर। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर चाहिए। हैव हटा दो, आर हटा दो। सिंगुलर सब्जेक्ट का मतलब हैज लेफ्ट और left, has left. The chief guest with his wife has left. चलिए 63, मीजल्स। मीजल्स किस पे खत्म हो रहा है? एस पे। एस पे खत्म हो रहा है का मतलब ये कैसा नाउन हो गया? प्लूरल नाउन हो गया ये तो एस पे खत्म हो रहा है ना। जैसे बुक्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं, इस तरीके से नहीं बच्चों। सेंटेंस पढ़ो, यही आइडिया मिल जाएगा अगर नहीं पता तो भी। Measles space an infectious disease. Measles क्या है? डिजीज। कितनी है ये डिजीज? 5-6 एक साथ है क्या? नहीं, एन लिखा है, एक ही है। एक का मतलब ये नाउन कैसा बन गया? सिंगुलर। अगर नाउन सिंगुलर है तो वर्ब कैसी चाहिए? सिंगुलर। वर्ब सिंगुलर का मतलब हैव नहीं होता, वर्ब सिंगुलर का मतलब आर नहीं होता, विल और is. Measles will and measles will be होता तो सोचते, आंसर तब भी नहीं बनता। ऑप्शन कौन सा होगा इसका? Measles is an infectious disease. Simple.
64, my friend and his father space meeting us tomorrow. प्यारे बच्चों सबसे पहले ये चेक करो कितने लोग हैं जो हमसे कल मिल रहे हैं, कितने, एक ही है। My friend and his father, my friend sentence में बना first subject, his father second subject, दोनों सब्जेक्ट को किससे कंबाइन किया गया है? एंड से कंबाइन किया है। अगर एंड से कंबाइन किया है तो प्यारे बच्चों ये सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन सिंगुलर नहीं है, दो लोग हैं। अगर दो हैं तो प्लूरल है, तो वर्ब भी कैसी चाहिए आपको? Plural verb. Verb plural का मतलब इज हटा दो, आर विल हैव. चलो देखते हैं। अच्छा आगे मीटिंग लिखा है वी वन I N G, अगर वी वन I N G लिखा है तो क्या विल के बाद वी वन I N G लिखते हैं क्या? विल के बाद तो वी वन आता है। हैव के बाद वी वन I N G लिखते हैं क्या? विल के बाद जैसे वी वन आता है इसी तरह हैव के बाद क्या आता है? We three. ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाना है? Option number A. 65, the verb phrase have come in the clause is in. ये जो हैव कम लिखा है ये कौन से Tense में लिखा गया है बच्चों? हैव का मतलब हुआ प्रेजेंट, कम है यहां थर्ड फॉर्म मतलब परफेक्ट। कौन सा Tense हो गया? Present perfect tense. Present perfect tense, option number बोलो option C. Many doctors have come to the conclusion that that that, ठीक है, present perfect tense. 66, which of the following is correct. बच्चों ये जब भी ऐसा क्वेश्चन आए आप हमेशा एग्जाम में इस वर्ड को ऐसे रखना, इस तरीके से। होता क्या है, क्वेश्चन तो पढ़ते हैं करेक्ट बताओ, और बच्चे गलती क्या करते हैं, इनकरेक्ट वाले पे टिक कर देंगे। अरे इनकरेक्ट तो पूछा ही नहीं भाई, करेक्ट पूछा है कौन सा होगा, ए बी सी डी। चलो इसमें लिखा है I hope, hope he will, सब में लिखा है सक्सीड हिज वर्क। अच्छा प्रेपोजिशन का कॉन्सेप्ट है, succeed at, succeed on, succeed in, succeed for. देखो बच्चों जब भी वर्ड लिखा रहता है सक्सीड, सक्सीड एक वर्ब है और इस वर्ड का मतलब होता है गेट सक्सेस, सफलता हासिल करना। सक्सेस नाउन है, सक्सीड वर्ब है। और जब भी सक्सीड का सेंस है सफलता हासिल करना, तो इस सक्सीड वर्ड के बाद एक फिक्स्ड प्रेपोजिशन है जो लिखा जाता है और इसे कहा जाता है सक्सीड इन। बच्चों सक्सीड का एक मतलब यह भी होता है कि कुछ विरासत में हासिल होना। सक्सेसर होता है ना, उत्तराधिकारी, वारिस, तो इसी तरह विरासत में हासिल होना। वहां सक्सीड के बाद इन नहीं लिखते, वहां सक्सीड के बाद लिखा जाता है टू। और जहां मतलब है सक्सीड का सफल होना, यहां टू नहीं, यहां क्या लिखते हैं, इन। चेक कर लो सभी में इन कौन से ऑप्शन में गिवन है, ऑप्शन नंबर सी।
67, pick out the correct verb form. Correct verb बताओ कौन सी होगी। She was walking along the road, वो अलोंग द रोड वॉक कर रही थी। When she space him, जब शी ने हिम को क्या किया, जब शी ने हिम, जब शी हिम से have met, have met, was meeting और मेट, कौन से टाइम की बात कर रहे हैं बच्चों? पास्ट की। पास्ट की बात कर रहे हैं, हैव हटा दो, मीट हटा दो। She was walking along the road when she, she ने हिम को देखा, देखा सेकेंड फॉर्म कौन सी फॉर्म आ जाएगी? Met, V two. 68, select the correct form of the verb. She space the right answer, she known the right answer, no नहीं, नोन से पहले तो हैज चाहिए, हैड चाहिए, ये तो नहीं होगा। She is knowing the correct answer. प्यारे बच्चों, नो एक स्टैटिव वर्ब होती है और स्टैटिव वर्ब को कभी भी कंटिन्यूअस Tense में नहीं लिखा जाता। अगर मैं ऐसा बोलूंगा आई एम नोइंग यू तो इनकरेक्ट हो जाएगा। करेक्ट होता है I know you. तो स्टैटिव वर्ब है, हमारे सेंस, फीलिंग, परसेप्शन की बात करती है, कभी भी आईएनजी फॉर्म में नहीं लिखते नो को। She know, ये तो एरर ही हो गई। She know नहीं, क्या होगा? She knows. Singular subject, singular verb, simple. चलिए 69, इफ, इफ से स्टार्ट हो रहा है, इफ से स्टार्ट होने वाले सेंटेंस को क्या कहते हैं? इफ क्या बताता है? शर्त बताता है। तो इफ से स्टार्ट होने वाले सेंटेंस कंडीशन बताते हैं, तो इन सेंटेंसेस को क्या कहा जाता है? कंडीशनल सेंटेंसेस। तो ये सेंटेंस एक कंडीशनल सेंटेंसेस है और कंडीशनल सेंटेंसेस की बात जब भी करते हैं तो आपको मैंने लास्ट और उससे भी फर्स्ट वीडियो में भी मैंने कंडीशनल सेंटेंस बताया था, और मैं हमेशा आपसे एक बात कहता हूं कि कंडीशनल सेंटेंस आपके एग्जाम का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। देखो अब यहां क्या दिया हुआ है, यहां ये वाली कंडीशन लग रही है, if plus subject plus V two और सब्जेक्ट के बाद वुड कुड, और वुड कुड के बाद क्या लिखा जाता है, मॉडल वर्ब है तो वी वन। कैसे पता लगा मुझे इस वाली कंडीशन की बात कर रहे हैं, किसी और की बात नहीं कर रहे हैं? देखो यहां क्या लिखा है, इफ के साथ तो मुझे वर्ब बतानी है, और यहां लिखा है would serve, would plus V one. देखो जरा, वुड प्लस वी वन, तो अगर वुड के साथ वी वन आता है तो फिर यहां मेन वर्ब कौन सी फॉर्म लिखी जाती है? Second form. रुको रुको रुको, इतनी आसान नहीं है लाइफ। सेकेंड फॉर्म भी अगर एक्शन वर्ब की बतानी है या सेकेंड फॉर्म स्टेट वर्ब की बतानी है, ये दो भी अलग-अलग होते हैं। एक्शन का मतलब मेन वर्ब गिवन है, अगर मेन वर्ब गिवन है प्ले तो सेकेंड फॉर्म हो जाती है प्लेड, अगर मेन वर्ब गिवन है सी तो सेकेंड फॉर्म हो जाती है सॉ, क्योंकि ये एक्शन है। एक्शन नहीं दिया, स्टेट दिया है। अगर मैं डॉक्टर होता, स्टेट दिया है तो स्टेट का बताया जाता है बी से, और बी का we to क्या होता है बच्चों? वॉज और वर। लेकिन अगर सेंटेंस है, सिचुएशन है अनरियल, इमेजिनरी, तो कभी भी क्या नहीं लिखते? वॉज। हर सब्जेक्ट के साथ हमेशा क्या लिखा जाता है? वर। क्लियर है ये? चलो कर दो अप्लाई। यहां वुड प्लस वी वन है तो यहां we to होना चाहिए। We to है am, had been, were, was. Am हटा दो, हैड बीन हटा दो, वर भी we to है स्टेट का, वॉज भी we to है। अब सेंटेंस है इमेजिनरी, अगर मैं डॉक्टर होता, हूं नहीं, मैं तो टीचर हूं, अगर मैं डॉक्टर होता, इमेजिनेशन की बात करते हैं, कभी भी प्यारे बच्चों वॉज नहीं आता। इमेजिनेशन में हमेशा क्या लिखा जाता है? वर। चलिए last question for the day, 70, you may bring your dog, ला सकते हो आप अपना डॉग, परमिशन है आपको। वेयर, जहां क्या है, where you have to pay, जहां आपको पे करना पड़ता है वहां आप अपना डॉग ला सकते हो, पे करो और ले जाओ अंदर। Where there is no water, जहां कोई पानी <laughs> नहीं है वहां आप अपना डॉग ला सकते हो। वेयर पेट्स आर अलाउड, आप अपना डॉग केवल वहीं ला सकते हो जहां डॉग्स या पेट्स अलाउड है। D, you may bring your dog where pets can sleep. थोड़ा सा लॉजिकली सोचो, है ना, लॉजिकली सोचो, जबरदस्ती तो कोई सा भी ऑप्शन टिक कर सकते हैं। आप अपना डॉग वहां ले जा सकते हो जहां डॉग्स को लाना, पेट्स को लाना अलाउड है, जहां अलाउड नहीं है वहां नहीं ले जा सकते। बताइए जरा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? Option number C, that's it. हो गया आज का वीडियो। तो बच्चों अगर वीडियो में इंटरेस्ट लगेगा तो ये बहुत छोटा लगेगा, अरे खत्म भी हो गया। और अगर वीडियो में इंटरेस्ट नहीं लगता, मन नहीं लगता, तो फिर तो दो मिनट निकालना भी बहुत मुश्किल है। चलिए बच्चों आज के लिए इतने ही क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ फिर मिलता हूं। तब तक के लिए खुश रहें, प्रसन्न रहें, खूब खूब पढ़ें, केवल पढ़ने को ही अपना लक्ष्य बना लीजिए, जॉब लेकर रहना इस साल, ठीक है। That's it, have a nice day.